Hey guys, welcome back to new video और आज की स्थूडियो में हम लोग देखने वाले हैं रूम डेटाबेस में कैसे migration को perform करते हैं तो mainly हमारे पास तीन तरीके होते हैं जिनकी हेल्प से हम लोग migration को perform करते हैं तो पहला होता है हमारा auto migration second होता हमारा fallback destructive migration जो कि हमारे SQL queries लिख कर अपने migration को perform करते हैं तो mainly इन तीनों के उपर कुछ न कुछ limitation है तो पहला जो हमारा auto migration है इसकी हेल्प से आप छोटे मोटे migration को कर सकते हों complex migration आप इसकी हेल्प से नहीं कर सकते fallback destructive migration का बहुत बार disadvantage यह है कि पूरा data आपका पूरा waport हो जाता है और नया table recreate होता है third है हमारा जिसमें हम लोग SQL query लिख के अपना migration करते हैं इसमें आपके पास को disadvantage at least मुझे तो नहीं दिखती तो हम लोग इन तीने चीजों को example के लिस्कस करेंगे और समझने कोसिश करेंगे कि हमारे use case में कौन सा चीजें फिट बैटती है और किसकी help से हमें migration करना चाहिए तो सबसे पहले आपको यहां पर base project मिलेगा तो आप इसको अपने android studio में open करेंगे कहां से करेंगे तो आपको जाना होगा इस link पर यह link आपको मिलेगा description में code पर जाएए यहां पर आप इस particular link को copy करेंगे अपने android studio में आएंगे वापस file पर क्लिक करेंगे new project from version control simply आप उस copy करेंगे link को यहां पर paste करके clone कर लेंगे तो आपका जो यहां पर initial project है वो आपको देखने को मिलेगा अब मैं आपको इस initial project में क्या का चीज़े मैंने आपको already करके दी है वो मैं आपको समझा देता हूं तो सबसे पहले मैंने यहां पर database बना रखा है तो यह हमारा database है ठीक है और यहां पर मेरे पास entity है user तो user आपको यहां पर देखने को मिलेंगे इनके पास है केवल इनकी id और name data access object में ने बना रखा है केवल insertion और यहां पर मैं इसके data को ले रहा हूं बस दो यहां पर हमारे पास operation है हमारे data access object में dependency injection आपको पता है कि इसकी help से हम लोग अपने चीजों को inject करते हैं जहां पर हमें requirement होती है सिम्पली हम लोग यहां पर अपने database को create करने है उसके बाद यहां पर data access object को तो यह हमारा हुआ main activity जहां पर आपको देखने को मिलेगा एक छोटा सा composable जिसमें हमारे पास name है और यह view model से आया हुआ list है तो इसको मैं आपको open करके दिखाता हूँ यह मेरा है main view model जहां पर मैंने अपने repository को inject कर रखा है और इस repository के help से जो हमने get list नाम का function मनाया है उससे सारे list को यहां पर हम लोग इस particular mutable state में रख रहे हैं और यह हमारे एक और function है इसकी help से लोग insert कर रहे हैं main activity में simply हम लोग इस list का use कर रहे हैं और यहां पर एक loop लगा कर अपने सारे list item है उनको हम लोग यहां पर render कर रहे हैं यह हमारे पास हो गया हमारा छोटा सा UI जिसमें हमारे पास एक text field है थोड़ा सा space है और एक button है जिसके click पर हम लोग data को save कर रहे हैं तो इसको मैंने already run कर र database में तो यह हमारा initial project है अब हम लोग यहां पर migration को सीखने वाले हैं तो चलिए अब लोग actual काम को करने start करते हैं तो यह हमारे पास user है इसके पास अभी के पास अभी के टाइम पर केवाल इसकी id है और name है तो मैं क्या चाहता हूँ मैं चाहता हूँ यहां पर इसमें मैं इसक age को भेजना ठीक है तो age मैंने यहां पर add कर दिया अब क्योंकि यह एक entity है that means इसी type का एक हमारे पास यहां पर बना होगा table जिसका name होगा table का user और यहां पर हमारे पास होगे तीन column id name के name name के age अभी बना नहीं है क्योंकि हम अभी just enter किया है तो हमारे पास table में यह particular column अभी हम include किया है that means हमने table में changes किये है और table में जब changes हुए है हमें यहां पर फिर migration करना पड़ेगा ठीक है तो यह हमारा पहला migration होने वाला है इसको करने के लिए हम लोग चलेंगे अपने main database में तो सबसे पहले हम यहां पर discuss करेंगे auto migration क्या होता है और उसकी help से कैसे हम लोग migrate करते ह है तो auto migration को करने के लिए बहुत ही simple आपको यहां पर केवल और केवल यूज करना होगा एक parameter का जिसका नाम है auto migration और आप इसमें array of auto migration भेज सकते हो जैसे हमारे पास entities हम लोग भेजते हैं तो इसके अंदर हम लोग यहां पर भेजेंगे auto migration और इसके अंदर आप भेज सकते हो from जैसे मालो हमारे case में है one तो हम one से जाना चाहते हैं two पर ठीक है इसमें एक और property होती है जिसको हम लोग बोलते है specification which is auto migration specification हम लोग यहां पर पास कर सकते हैं तो उसका यूज हम लोग जस्ट इसके बात करेंगे तो हमने यहां पर दिया auto migration मतलब मैंने रूम से कहा भाई आपने यहां पर अपने database को बता है कि भाई तुम auto migrate कर लो ठीक है and one more thing आपको यहां पर model में जो हमारा age है इसमें कुछ information देनी होगी क्यूंकि हमार जो पहला आप यह देख सकते हो यह हमारा जो पहला list आ रहा है इसमें हमारे पास क्या है हमारे पास है cable name लेकिन जब हम migrate कर करेंगे column info का and यहां पर जब भी आप control P press करोगे तो आपको देखने को यहां पर मिलेगा default value तो default value मैं यहां पर empty string डालूँगा और उसके बाद इस column का जो name है वो मैं age डालूँगा ठीक है तो यह change हुआ हमारे entity में और यहां पर हमने default value को decide किया और इस column का name decide किया and यहां प यहां पर सारी चीज़े fix हैं सिवाए एक के हमें अपने main activity में भी इस particular age को भेजना पड़ेगा क्योंकि मैंने इसको अपने user में include कर दिया है तो उसके लिए हम यहां पर सबसे पहले तो इस name का copy paste version बनाएंगे इसको हम लोग नाम दे देंगे age यहां पर हमारा age store होगा उसक simply हम अपने इस view model के insert user में हमारा जो age है उसका value pass कर देंगे and जैसे हमने इसको insert कर दिया उसके बाद हमारा age का value जो है वह हम चाहतने है कि empty हो जाए ठीक है तो बहुत ही simple सा ही scenario है आपको इसमें I don't think कोई complexity लग रही होगी तो मैं इसको execute करता हूँ देखता हूँ कि हमारा app migrate ह होता है यह नहीं तो app हमारा यहां पर execute हो चुका है तो यहां पर हम name डाल सकते हैं तो मैं डालता हूँ name and यहां पर मैं अपनी age डाल सकता हूँ तो मैं यहां पर डालता हूँ 12 save करता हूँ ठीक है तो हमारा यहां डेटा जेओ है वो save हो चुका है लेकिन हमें यहां पर age नहीं दिख रही है तो age दिखाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं हमारा जो text है इसमें हम simply add कर देंगे अपने age को so it age और फिर मैं इसको execute करूँग तो अभी के time पर आपको age हुआ है उसमें कोई age आपको नहीं देखने को मिल रही होगी और क्योंकि मैंने हमारे इस user को बोल रखा कि भाई तेरी default value है empty तो इसको आप यहां app inspection के अंदर database inspector में भी चेक कर सकते हो तो आपको वहाँ पर table तो देखने को मिलेगी जिसमें हमारे पास age होगा लेकिन वहाँ पर age डाल दिया है तो इस तरह से आप basically बहुत ही simple migration कर सकते हो by the help of auto migration ठीक है जो हम लोगों नहीं यहाँ पर किया तो अब माल लोह में यहाँ पर column के name को change करना हो माल लोह हमारा जो column का name है यहाँ पर वह है अभी age तो मैं चाहता हूँ इसको current age column name में convert करना so auto migration में आप ऐसा करते हो तो possible है लेकिन आपको कुछ specification डालने पड़ेंगे उसको बताना पड़ेंगे कि भाई तेरे को करना क्या है column में so चलिए अब हम लोग इस चीचों करते हैं तो इसको करने के लिए आपको यहाँ पर जाना होगा अपने user में और यहाँ पर जो अपने column का name दे रखा है age simply आप यहाँ पर इसका name change करेंगे current age में और उसके बाद jump on करेंगे अपने main database में तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर हमारे पास होता है auto migration specification तो उस specification की help हम अब लेने वाले हैं तो उसको help लेने के लिए हम लोग यहाँ पर एक class बनाएंगे जिसका हम लोग नाम देंगे rename age to current age ठीक है और इसको basically आपको यहाँ पर करना होगा extend अपने creation specification से आपको यहाँ पर extend करना होगा और यहाँ बार आपको annotate करना होगा rename column और यहाँ पर आपको थोड़ी थोड़ी information डालनी पड़ेगी सबसे पहले आपको डेलना पड़ेगा table का name तो table का name हमारे पास है capital U से start हुआ user तो उसको आप यहाँ पर डाल लोगे उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलता है from column name मतलब पुराना क्या column name आपका था तो वो था age और आप नया क्या चाहते हो तो मैं नया चाहता एक change हो जाए current age में तो आपने यहाँ पर column name change किया तो यह भी एक तरह का migration है तो इसको करने के लिए आपको यहाँ पर एक नया auto migration भेजना पड़ेगा make sure करें आप यहाँ पर इसको दो इसको तीन न बना दें आपका जो database है वो crash हो जाएगा क्योंकि proper जो उसको migration है वो आपन करने वाले हैं ठीक है और इस बार हमारे पास होगा specification तो वो specification आएगा हमारे इस rename age to current age class से ठीक है तो अब मैं बताता हूं यहाँ पर हम लोग array क्यों पास कर सकते हैं क्योंकि हमारा जो room database है वो सारे migration को यहाँ पर run करता है उसको क्या पता भाई कि तुम्हारा last migration यह है तुम migration ना भेजें आप यहाँ पर अपने पुराने को वैसे छोड़ें और एक नया migration बना लें जिसमें आप actually में इस specification को डालना चाहते हो ठीक है तो यह बहुत ही simple सा चीज है अब मैं execute करता हूं आपको यह दिखाने की कोशिच करता हूं कि हमारा जो column का ने में वो change हुआ है या नहीं तो यह हमारा user है और आप देख सकते हो यहाँ पर age था जो कि अब change हो के हो चुक है current age ठीक है तो कुछ इस तरह से आप basically column को rename कर सकते हो अब हम लोग यहाँ पर यह देखेंगे कैसे हम लोग column को delete कर सकते हैं तो मैं क्या चाहता हूं मैं इस user में से इस age को निकालना चा से हटा दूँगा ठीक है तो यहाँ पर आप age की value भी नहीं भेज होगे क्योंकि वो चीज तो हट चुकी है आल राइट सो यह यहाँ पर हम लोग ने अपने चीज़े कर ली हैं अब हमें क्या करना है हमें चलना है अपने database में तो हमें यहाँ पर फिर से automigration का यूज करना होगा लेकिन इस बार ही हम लोग delete करने वाले हैं column को तो annotation यहाँ पर होगा delete column और इसके नदर हम कुछ information भेजनी होगी लेकिन उससे पहले मैं अपने class का name देता हूँ which is delete age column ठीक है और इसको हम लोग simply extend करेंगे अपने automigration specification से and यहाँ पर अब हम लोग कुछ information डालेंगे तो सबसे पहला हमारा होगा table का name which is user और उस column का name जिससे आप खतम करना चाहते हो तो हमारे case में हो है current underscore age तो यह भी तरह से migration ही है तो इसके लिए आपको यहाँ पर top पर जाना है और simply इसको कर लो copy and यहाँ पर कर दो paste तो अब हम लोग यहाँ पर migrate कर रहे हैं 3 से 4 में और यहाँ पर होगा हमारे पास delete age column और simply आप इस चीज को यहाँ पर कर दोगे 4 क्योंकि हम लोग यहाँ पर अभी migrate करने वाले हैं from version 3 to 4 so अब हम लोग इसको execute करेंगे तो आपको वहाँ पर age का जो column है वो गायब मिलेगा अपने इस database inspector के अदर हम लोग check भी कर सकते हैं यह column यहाँ से होने वाला है गायब alright so हम लोग यहाँ पर check करते हैं app inspection के अदर जो database inspector है उसमें कि हमारा जो वह column है वह यहाँ से delete हुआ है या नहीं तो आप देख सकते हो यहाँ पर अभी हमारा current is नहीं आ रहा है that means successfully delete हो चुका है तो इन सारे cases में मतलब simple जो आपके migration होते हैं उनको आप बहुत easily कर सकते हो by the help of auto migration ठीक है तो यह हमारा case हुआ auto migration का हम लोग कैसे use करते हैं और क्या-कैस के थोड़े बहुत advantage है advantage यह है कि यह बहुत easily आप कर सकते हो और इसका disadvantage वह यह है कि आप इससे complex operation को नहीं कर सकते ठीक है और अब हम लोग यहाँ पर बात करने वाले है fallback destructive migration के बारे में अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले है कि कैसे हम लोग fallback destructive migration की help से migration को perform करते हैं तो यह हमारा initial application है जब भी आप master से check out करोगे तो यह वह वाला application है और इस पर मैं अभी अपना जो fallback migration है उसको आपको करके दिखाता हूं तो let us suppose मैंने यहाँ पर हिमांशू name दिया इसको save किया तो पूराना behavior आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो मैं का चाहता हूं मैं चाहता हूं हमारे user में एक age आ जाए तो उसके लिए हमें का करना होगा हमें यहाँ पर एक variable बनाना पड़ेगा age नाम का type में इसका string देता हूं उसके बाद हमें यहाँ पर इसके column में information डाली होगी like के दिए आप इसका column name change करना चाहते है तो मैं य reflect होगा table में that means migration को करना पड़ेगा तो चलेंगे अपने main database में यहाँ पर हम simply इस version को दो करेंगे अब क्योंकि हम लोग यहाँ पर यूज कर रहे है fallback destructive migration का तो उसको आपको यहाँ पर simply call करना होता है तो हमारे पास तीन option है fallback to destructive migration जो कि हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे इ इसका इस्तमाल आप तब करोगे जब आप किसी specific version से नीचे आ रहे हो और आप चाहते हो कि पूरा data आपका या फिर पूरा table आपका recreate हो तो आप इसका यूज कर सकते हो इक्जांपल के दोर पे माल लो आप यहाँ पर version 2 हो और मैं version 2 से version 1 में जा रहा हूं और मैं यह चाहता हूं कि जितना table अभी के टाइम पर नया हो वो recreate हो मतलब पूरा data पूरा wipe out करो नया table recreate करो तो उसके लिए हम यूज करते हैं fallback to destructive migration from downgrade मतलब 2 से 1 में जाना destructive migration from जो हमारा जो table ने वो entirely हटे उसके बाद वो दुबारा recreate हो उसके लिए आप यूज करते हैं fallback to destructive migration from मतलब इन दोनों के इसमें on downgrade from इसमें आप basically version पास कर सकते हो जिस version specific आपको पूरा table recreate करना है आप उसको यहाँ पर भेद दो और जब भी user आपका उस version से अगले version पर migrate करेगा या फि उसका पूरा table दुबारा recreate होगा तो हम यहाँ पर यूज करेंगे fallback to destructive migration का तो यह जब भी आप version increase करोगे तो हर बार ही आपको जो table है वो नए create करेगा ठीक है तो simply मैं अपने main activity में जाता हूँ और यहाँ पर अभी मुझे अपने इस user के insert वाले function कंदा जो मैंने user पास किया है इसमें हमें age डालनी होगी तो simply मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ copy यहाँ पर करता हूँ paste यह हो गया हमारा age एंड इसको मैं यहाँ पर भेद देता हूँ age की value मैं यहाँ पर भेद दी और मुझे यहाँ पर एक text field मनाना होगा जिस मैं अपने age का input लूँगा तो यहाँ पर मैं age यूज कर लूँगा जैसे हमारा यह button पर click होगा तो insert करने के बाद हमारा जो age का value है उसको मैं यहाँ पर empty listing से set कर दूँगा ठीक है तो इसको execute करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पर emulator दिखाता हूँ हमारे पास already एक data यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा तो run करके देखते हैं कि इसमें क्या disadvantage है जो मैंने आपको शुरू में बता रखा था All right, app हमारा यहाँ पर execute हो चुका है तो I think आपको idea हो चुका हो कि क्या यहाँ पर disadvantage है Disadvantage यह है कि आपको पूराना data यहाँ से पूरा हट चुका है अब आपका जो table है यह बिलकुल नया recreate हुआ है तो आपको पूराना information है वह बिलकुल ही destroy हो चुका है तो यह इसका एक major disadvantage है और इसकी वज़ाँ से mostly cases में हम लोग इसका use करते ही नहीं है तो user के अंदर आप देख सकते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं है हाँ जो हमने यहाँ पर column add किया था वह हमें यहाँ पर अभी दिख रहा है तो हम simply यहाँ पर कुछ insert करते हैं हिमांशू यहाँ पर मैंने age डाली है 12 और simply मैं इसको save कर दूँँगा तो आपको यह देखने को मिल रहा होगा 1 हीमांशू मतलब id और उसके अंगेस्ट हमारा name हीमांशू और यहाँ पर अभी मैं इसको refresh करूंगा तो आपको देखने को मिलेगा id1 name हीमांशू और यहाँ पर age भी हमारे पास आ चुकी है टेक्स्ट पर हमें visible इस लिए नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पर उसको दिखाया नहीं है तो कुछ इस तरीके से आप fallback destructive migration का यूज कर सकते हो हम लोग बात करने वाले हैं जो हम लोग SQL query link के migration करते हैं उसके बारे में पुराने वाले की तरह ही है जिसमें हमारे पास यहाँ पर है user और इसमें हम सबसे पहला काम यह करने वाले है कहम यहाँ पर add करने वाले है column एज नाम से type होगा इसका string और यहाँ पर हम थोड़ी सी इसकी information डालेंगे सबसे पहले हमारे पास होगा इसका name तो name मैं यही रखोंगा जो हमारे इस parameter का name है उसके बाद आपको यहाँ पर default value भेजनी होगी तो मैं यहाँ पर empty string as a default value भेजता हूँ Change हुआ हमारे table में that means हमें करना होगा migration इस बार हम लोग migrate करने के लिए एक नया package create करें गे जिसका हम लोग आप जितने भी migration करते हो, उसको आप यहाँ पर pass कर सकते हो. तो हमारे case में जो हमारा पहला migration है, वो हम लोग यहाँ पर लिखने वाले हैं. So well, migration1, 1, 2, 2. ठीक है? Object, और यहाँ पर हमें एक migration का object क्रेट करना होगा. Basically, यह anonymous class है. यह offset class का कभी भी आपको instance नहीं create कर सकते हैं. तो यह हमारे पास एक anonymous class है, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर भेजना होगा, कि आप किस version से कहां पर migrate कर रहे हैं. तो हमारे case में यह है version 1 से version 2 में. इसके अंदर हमारे पास एक function है, migrate नाम से. और यहाँ पर हम लोग basically अपने SQL queries को लिखते हैं. तो हम लोग use करेंगे database के execute SQL का और इसके अंदर हम लोग actual में अपनी query लिखेंगे. तो हमारे case में हमारा होगा alter table, table का name आपको देना होगा user हमारे case में है. हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग चाहते हैं इसमें add करना एक column जिसका name है age. तो हम लोग यहाँ पर लिखने वाले है add, कॉलम को क्योंकि हम लोग column add करने वाले हैं, तो add column हमने यहाँ पर signify किया है. अब उस column का हमें देना होगा name, तो वो है age, इसका type है हमारे पास text, और यह होगा हमारे पास not null, मतलब null नहीं होगा, and इसकी आपको default value भी यहाँ पर भेजनी होगी, यदि यह आपने दी है, तो मैंने यहाँ पर दे रखी है empty string, तो आप यहाँ पर इसको default value दोगे empty, ठीक है, तो यह simple SQLite query लिखके आप migration को कर सकते हो, अब इस चीज को हम लोग use करेंगे, अपने main data base के अंदर जो add migration है, इसमें simply pass कर देंगे, ठीक है, तो हमने क्या किया है, सबसे पहले अपना version increment किया है, उसके बाद add migration function रो कॉल किया, इसके अंदर हम अपने migration को pass कर सकते हैं, तो हमने यहाँ पर एक migration का anonymous object बनाया, हमारी user में अभी requirement है age की, तो उसके लिए हम यहाँ पर एक नया mutable state create करेंगे, इसका हम लोग नाम देंगे age, इसको हम लोग अपने इस text में visible करेंगे, तक कि हमें यह दिखे कि इसका बंदे का age क्या है, और उसके बाद हम लोग simply इस age को pass कर देंगे अपने इस view model के insert user function में, यहाँ पर हमारा जो यह outline text field है, इसको भी हम लोग age के लिए create कर लेते हैं, और यहाँ पर जब हम लोग button पर click करेंगे तो हम लोग insert करने के बाद सारी values को empty से set कर देंगे, तो बस इतना ही हमें करना है और अब हम लोग यहाँ पर execute करते हैं अपने app को और यह चेक करते हैं कि हमारा migration हुआ है यह नहीं, तो app हमारा यहाँ पर execute हुआ है, that means migration हमारा successful रहा है, तो हम यहाँ पर app inspection को open करेंगे, इसमें हमारे पास होगा data inspector, तो उसमें हम लोग देखेंगी हमारा जो column है age वो add हुआ है या नहीं, so user के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा age add हो चुका है, और इसका जो default value मतलब जो पूरान है हमारे data थे उन में empty string से initialize कर चुका है उन सारे values को, तो simply हम लोग यहाँ पर कुछ type करेंगे, let us suppose मैं यहाँ पर RAM type करता हूँ और यहाँ पर 12 age देता हूँ, save करता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास RAM name है, प्लस उसका age भी हम यहाँ पर visible है, ठीक है तो कुछ इस तरह से आप नए column को add कर सकते हो, अब second case में मैं क्या चाहता हूँ, हमारा जो model में user है, इसके मैं इस column name को change करना चाहता हूँ, current underscore age में, तो इसको कैसे करेंगे, सबसे पहला काम आपको यहाँ पर main database में जाना है, version को increase करना है, उसके बाद यहाँ पर एक नया migration लिखना है, तो चलेंगे अपने migration file में, और यहाँ पर simply copy paste कर लेंगे, और इस बार यह signify कर रहा है, और यहाँ पर आपको भेजना होगा, और यहाँ पर आपको query होने वाली हो कुछ इस तरह से होगी, alter table user, और इस बार हम लोग column को add नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पर basically use करेंगे rename का, तो rename column age, मतलब यह हमारी पूरानी column है, जो की age थी, इसको हम लोग अभी change करके करने वाले है, current underscore age, तो यह हुआ migration 2 to 3, इसको copy कर लो, main database में चलो, simply यहाँ पर paste कर दो, और यहाँ पर आप इसको import कर लो, तो बस आपको इतना करना है, और make sure करेंगे आपने user में जो इसका column का name में इसको भी change कर रखा हो, तो बस इतना करने के बाद आप इसको execute करोगे, तो इस बार ही आपको जो column का name है age, वो convert हो जाएगा current age में, आप देख सकते हो हमारा जो table है, इसमें हमारा जो age column था वो भी current age में convert हो चुका है, ठीक है तो कुछ इस तरह से आप migration का use कर सकते हो, और इस migration का इतना ज्यादा benefit है, कि आप यहाँ पर किसी भी type की query लिख सकते हो अब depend आप पे करता है कि आप कितने SQL queries आती है, जितने भी आती हो, आप सब का use यहाँ पर properly कर सकते हो, इसमें flexibility है, जो आप चाहे वो कर सकते हो, कोई limitation नहीं है, इसलिए सबसे best approach जो companies follow करती है, वो यही करती है, वो अपना migration खुद से लिखती है, तो इससे होता क्या है, flexibility बह हुची ज्यादा migration की requirement पड़ती है, इस वज़ा से भी वो लोग इस particular scenario को या फिर इस तरीकों को choose करते है, over अबर पुराने वाले जो थे, migration, auto migration था, fallback, destructive migration था, तो सब में limitation थी, बट इसमें नहीं है, इसमें आपको flexibility बहुत ही भर-भर के मिलने वाली है, तो यही था इस मित करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, यदि अच्छी लगी हो, तो प्लीज चैनल को subscribe कर देना, इस वीडियो को like कर देना, और comment जबूर कर देना, comment में बताना कि या तुम्हें क्या नहीं चीज़े सीखने को मिली, अगर नहीं मिली तो कम ही क्या है, उसको म ठीक है, तो मिलते हैं में नेक्स्ट पार्ट में, जहाँ पर कुछ और चीज़े को हम लोग discover करेंगे Android में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपके time का, खातम करने से पहले, मैं आपको और बताना चाहता हूँ, कि यदि आपको ये schemas को देखना हो ना, कि schema change होक उसके बाद आपको यहाँ पर build.grill में, जो कि मैंने already करके दिया है, आप इसको देख सकते हो, पूराने वाले cases में भी, तो यहाँ पर आपको kept block के अंदर, आपको यहाँ पर argumentize करना होगा, जहाँ पर आप location देगे, जहाँ पर आप चाहते होगा, आपको जो schema का file है, वो आ का changes है, ठीक है?